रसायन शास्त्र के अनुसार धातु वे तत्व हैं जो सरलता से इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाते हैं और धातुओं के परमाणुओं के साथ धात्विक बंध बनाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मॉडल के आधार पर धातु इलेक्ट्रॉनों द्वारा आच्छादित धनायनों का एक लैटिस है। सामान्यतः धातु चमकीली, प्रत्यास्थ, आघातवर्धनी और सुदृढ़ होते हैं। धातु ऊष्मा और विद्युत के अच्छे चालक होते हैं, जबकि अधातु सामान्यतः भंगुर, चमकहीन और विद्युत तथा ऊष्मा के कुचालक होते हैं। धातुओं के भौतिक गुण धर्म इस प्रकार है। पहला, अवस्था। पारे को छोड़कर प्रायः धातुएं ठोस होती हैं। दूसरा, आघात वर्धनीयता। क्षार धातुओं को छोड़कर सभी ठोस धातुएं आघात वर्धनीय होती हैं। तीसरा, तन्यता। क्षार धातुओं को छोड़कर सभी ठोस धातुएं तन्य होती हैं। चौथा, चालकता। प्रायः सभी धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की चालक होती हैं। पांचवा, धात्विक चमक। प्रायः सभी धातुओं में विशेष प्रकार की धात्विक चमक पाई जाती है। छठा, ध्वनिक। क्षार धातुओं को छोड़कर धातुओं में ध्वनिक गुण पाया जाता है, अर्थात पीटने पर धातुएं विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करती हैं। सातवां, कठोरता। क्षार धातुओं को छोड़कर धातुएं प्रायः कठोर होती हैं। आठवां, गलनांक एवं क्वथनांक। प्रायः धातुओं के गलनांक एवं क्वथनांक उच्च होते हैं। धातुओं के रासायनिक गुणधर्म इस प्रकार है। पहला, जल के साथ अभिक्रिया। कुछ धातुएं जल से अभिक्रिया करके हाइड्रोक्साइड बनाती हैं तथा हाइड्रोजन गैस निकालती हैं। समीकरण है 2Na plus 2H2O arrow का निशान 2NaOH plus H2 यानी हाइड्रोजन गैस निकलती है। सेकंड, ऑक्सीजन से अभिक्रिया। धातुएं ऑक्सीजन से संयोग करके धात्विक ऑक्साइड बनाती हैं जो प्रकृति में क्षारकीय होती है। समीकरण है 4Na plus O2 arrow का निशान 2Na2O। दूसरा समीकरण है 2Mg plus O2 arrow का निशान 2MgO। Third समीकरण 4Al plus 3O2 arrow का निशान 2Al2O3। तीसरा है तनु अम्लों से अभिक्रिया। प्रायः धातुएं तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती हैं। समीकरण है 2Na plus 2HCl arrow का निशान 2NaCl plus H2 यानी हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है। फोर्थ है लवण विलयन के साथ अभिक्रिया। अधिक क्रियाशील धातुएं कम क्रियाशील धातुओं को उनके लवण विलयन से विस्थापित कर देती हैं। समीकरण है Zn plus CuSO4 arrow का निशान ZnSO4 plus Cu।
फिफ्थ है हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया। धातुएं हाइड्रोजन से अभिक्रिया करके हाइड्राइड बनाती हैं। 2Na plus H2 arrow का निशान 2NaH। सिक्स्थ है क्लोरीन से अभिक्रिया। धातुएं क्लोरीन से अभिक्रिया करके ठोस विद्युत संयोजक क्लोराइड बनाती हैं। Ca plus Cl2 arrow का निशान CaCl2। प्रमुख धातुओं के अयस्कों के नाम एवं सूत्र इस प्रकार है। धातु है लोहा, इसका सूत्र है Fe। अयस्क है इसका आयरन पायराइट, जिसका सूत्र है FeS2, hematite Fe2O3, magnetite Fe3O4, limonite Fe2O3 3H2O, siderite FeCO3। Aluminium धातु है, इसका सूत्र है Al और इसका अयस्क और उसके सूत्र इस प्रकार है। Bauxite Al2O3 2H2O, corundum Al2O3। तीसरी धातु है तांबा, इसका सूत्र है Cu, इसके अयस्क और उसके सूत्र इस प्रकार है। Ruby copper Cu2O, copper glance Cu2S। जस्ता धातु, इसका सूत्र Zn, इसका अयस्क का नाम है जिंक बॉल्डी यानी ZnS, calamine ZnCO3। Magnesium धातु का सूत्र है Mg और इसका अयस्क है डोलोमाइट, उसका सूत्र है MgCO3 CaCO3। पारा धातु है, इसका सूत्र है Hg और इसके अयस्क का नाम है सिनाबार और इसका सूत्र है अयस्क का HgS। धातु संक्षारण से बचाव के निम्नलिखित उपाय हैं। पहला है ग्रीस या तेल लगाना। मशीन इत्यादि के पुर्जों, औजारों आदि को संक्षारण से रोकने के लिए उन पर ग्रीस या तेल लगा देते हैं, जिससे चिकनाई की वजह से नमी के अभाव में जंग नहीं लगती। दूसरा, वार्निश या पेंट करके। धातु की वस्तुओं, धातु के बक्सों, धातु के उपकरणों पर वार्निश या पेंट का लेप कर दिया जाता है। इससे धातु को न तो नमी मिलती है और न हवा, इस प्रकार जंग नहीं लगती। तीसरा है गैल्वनीकरण। लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाना गैल्वनीकरण कहलाता है। लोहे की चादरों, पानी के लोहे के पाइपों एवं पाइप फिटिंग के ऊपर जस्ते की परत चढ़ा दी जाती है। चौथा, विद्युत लेपन। क्रोमियम, निकल एवं टाइटेनियम संक्षारण प्रतिरोधी होती है, अतः इनकी परत विद्युत लेपन द्वारा संक्षारित होने वाली धातुओं की वस्तुओं पर चढ़ा देते हैं। पांचवा, मिश्र धातु बनाकर। मिश्र धातुएं प्रायः संक्षारण रोधी होती हैं, जैसे स्टेनलेस स्टील, कांसा, गनमेटल आदि।
अधातुओं के सामान्य भौतिक गुण और सामान्य रासायनिक गुण। अधातुओं के सामान्य भौतिक गुण। पहला, अवस्था। अधातुएं ठोस, द्रव एवं गैस तीनों अवस्थाओं में पाई जाती हैं। दूसरा, भंगुरता। ठोस अधातुएं भंगुर होती हैं, अर्थात पीटने पर वे टुकड़े टुकड़े हो जाती हैं। तीसरा, चालकता। प्राय अधातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होती हैं, लेकिन ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। फोर्थ, चमकहीन एवं धुंधली। क्रिस्टलीय अपरूपों को छोड़कर प्रायः ठोस अधातुएं चमकहीन एवं धुंधली होती हैं। फिफ्थ, मुलायम। हीरा को छोड़कर प्रायः अधिकांश ठोस अधातुएं मुलायम होती हैं। हीरा तो कठोरतम पदार्थ है। सिक्स्थ, तनन सामर्थ्य। ठोस अधातुओं में तनन सामर्थ्य बहुत कम होता है। अधातुएं आसानी से टूट जाती हैं। सेवेंथ, गलनांक एवं क्वथनांक। अधातुओं के गलनांक एवं क्वथनांक धातुओं की अपेक्षा बहुत कम होती है। एट्थ, घनत्व। अधातुओं का घनत्व धातुओं की तुलना में बहुत कम होता है, अर्थात अधातुएं धातुओं की अपेक्षा हल्की होती हैं। अधातुओं के सामान्य रासायनिक गुणधर्म। पहला, अधातुएं इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋणायन बनाती हैं, अर्थात अधातुओं की रासायनिक प्रकृति ऋणात्मक होती है। सेकंड, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया। अधातुएं ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके प्रायः अम्लीय ऑक्साइड बनाती हैं। इनमें कुछ ऑक्साइड उदासीन भी होते हैं। समीकरण इस प्रकार है: 2H2O plus O2 arrow का निशान 2H2O उदासीन, 2C plus O2 arrow का निशान 2CO उदासीन, C plus O2 arrow का निशान CO2 अम्लीय, CO2 plus H2O arrow का निशान H2CO3 कार्बनिक अम्ल। इन ऑक्साइडों का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। थर्ड है क्लोरीन के साथ अभिक्रिया। अधातुएं क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके सहसंयोजन अधातु क्लोराइड बनाती हैं। समीकरण है H2 plus Cl2 arrow का निशान 2HCl। Fourth है हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया। अधातुएं हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके सहसंयोजक हाइड्राइड बनाती हैं। समीकरण है H2 plus S arrow का निशान H2S। Fifth है विस्थापन अभिक्रिया।
अधिक अभिक्रियाशील अधातु कम अभिक्रियाशील अधातु को उसके लवण विलयन में विस्थापित कर देती है। 2NaBr plus Cl2 arrow का निशान 2NaCl plus Br2। कक्षा 10वीं के विज्ञान विषय के सभी प्रश्न उत्तर Anita Sharma द्वारा ध्वनांकित किए गए हैं। जो विद्यार्थी कक्षा 10वीं विज्ञान के प्रश्नोत्तर ऑडियो फॉर्म में खरीदना चाहते हैं वो हमें मेल कर सकते हैं। मेल आईडी है voiceforblind यानी voiceforblind@gmail.com। धन्यवाद। वर्धनीयता। क्षार धातुओं को छोड़कर सभी ठोस धातुएं आघातवर्धनीय होती हैं। तीसरा, तन्यता। क्षार धातुओं को छोड़कर सभी ठोस धातुएं तन्य होती हैं। चौथा, चालकता। प्रायः सभी धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत इलेक्ट्रॉनों द्वारा आच्छादित धनायनों का एक लैटिस है। सामान्यतः धातु चमकीली, प्रत्यास्थ, आघातवर्धनी और सुदृढ़ होते हैं। धातु ऊष्मा और विद्युत के अच्छे चालक होते हैं, जबकि अधातु सामान्य विद्युत की चालक होती है। पांचवा, धात्विक चमक। प्रायः सभी धातुओं में विशेष प्रकार की धात्विक चमक पाई जाती है। छठा, ध्वनिक। क्षार धातुओं को छोड़कर धातुओं में ध्वनिक गुण पाया जाता है, अर्थात रसायन शास्त्र के अनुसार धातु वे तत्व हैं जो सरलता से इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाते हैं और धातुओं के परमाणुओं के साथ धात्विक बंध बनाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मॉडल के आधार पर धातु अन्यतः भंगुर, चमकहीन और विद्युत तथा ऊष्मा के कुचालक होते हैं। धातुओं के भौतिक गुण धर्म इस प्रकार है। पहला, अवस्था। पारे को छोड़कर प्रायः धातुएं ठोस होती हैं। दूसरा, आघात वर्धित।